एक बार फिर से स्वागत है आप सबका हमारे इस YouTube चैनल STUDYAGRICULTURE में। आज हम लोग class 12th agriculture का यूनिट फर्स्ट जो हमारा एग्रोनॉमी का है उसका चैप्टर 4 देखने वाले हैं, मृदा एवं जल प्रबंधन। इसको हम दो तीन भागों में देखेंगे क्योंकि चैप्टर बड़ा है तो दो तीन पार्ट में वीडियो, ताकि लंबा वीडियो ना हो ज़्यादा। उम्मीद है आप लोगों को पहले के वीडियो पसंद आए होंगे और जिन्होंने पहली बार इस चैनल को अभी ज्वाइन किया है तो पहले के वीडियो जाके देख सकते हैं, और अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए। और किसी भी तरह का कोई कन्फ्यूजन हो, सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में कीजिए, मैं उसका जवाब देता हूं और देने की कोशिश करूंगा। बिना देरी किए हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं, इस चैप्टर को, और हम देखेंगे कि मृदा एवं जल के बिना फसलोत्पादन की कल्पना नहीं की जा सकती है, क्योंकि मिट्टी जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है किसी भी फसल के उत्पादन के लिए, और साथ ही साथ पानी और हवा, ये तीन चीज़ें जो है काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो मृदा, जल और हवा, ये तीन चीज़ इम्पॉर्टेंट है किसी भी फसल के लिए। इसी प्रकार मृदा की गुणवत्ता एवं जल की उपलब्धि का को श्रेणी के फसलोत्पादन की आधारशिला है, अतएव इनका वैज्ञानिक एवं तार्किक प्रबंधन कृषि के अपरिहार्य पहलू हैं। ये हमारा इम्पोर्टेंस है कि मृदा एवं जल के बिना फसलोत्पादन नहीं की जा सकती। अब हमारा क्या है कि फसलों के लिए जल की आवश्यकता कितनी महत्वपूर्ण है फसल के लिए जल। तो सबसे पहले क्या है कि जल ही पौधे का जीवन है, बिना पानी के पौधे सूख जाएंगे, मर जाएंगे। पौधे के जीवन में जल की निम्नलिखित भूमिका है। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसको मैं आपको बता देता हूँ, आपको एक बारी पढ़ लेना है इसको। सबसे पहला भाग क्या है कि जैसे हमारे मानव शरीर में है कि हमारा शरीर में सत्तर फीसदी तक पानी की सत्तर पचहत्तर फीसदी पानी उपलब्ध है, उसी प्रकार से पौधे का भी शरीर सत्तर प्रतिशत पानी ही है। उनका जो सत्तर प्रतिशत भाग है उसमें पानी ही है। जब हम किसी बीज को, जो बीज हमारे पैकेट्स में होता है, दूसरा हमारा पॉइंट है कि बीज को जब हम हमारे पैकेट्स में बीज होता है तो उसको जब हम ज़मीन के अंदर डालते हैं अंकुरित होने के लिए, तो वो ज़मीन के अंदर से नमी लेकर के, नमी यानी कि water लेकर के, वो अपने आप को, अपने जो कवर है, सीड कोट है, बीज का जो कवर है, आवरण है, उसको धीरे धीरे कमज़ोर करता है और उसके अंदर से अंकुरित होता है तो वो पौधा निकलता है। तो यहाँ भी इम्पोर्टेंस है पानी का, क्योंकि बीज जो होता है वो मॉइस्चर कंटेंट लेस होता है उसमें, ताकि पौधे जो है पैकेट्स में ना हो और वो ख़राब भी, बीज ख़राब ना हो। सबसे बड़ा बात कि बीज ख़राब ना हो पैकेट में, इसलिए मॉइस्चर कंटेंट को लो कर दिया जाता है और जैसे ही वो मिट्टी में जाता है तो मॉइस्चर के कॉन्टैक्ट में आने से अंकुरित हो जाता है। तो दूसरा पॉइंट हमारा ये है। तीसरा क्या है कि जो मिट्टी में पोषक तत्व हैं उसको घुलाने का काम पानी करता है, ताकि जो हमारा पोषक तत्व है वो पौधों को प्राप्त हो सके। क्योंकि पौधे जो हैं किसी भी तरह के पोषक तत्व हैं उनको अपने आयनिक रूप में ही लेंगे। ध्यान रखने वाली बात है कि potassium ion, calcium ion, magnesium ion तो आयनिक रूप रूप में ही पौधे ग्रहण करते हैं। तो उसको आयनिक फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए water, पानी की आवश्यकता होती है। इसके बाद हमारा है कि शरीर के अंतर्गत जितने भी संश्लेषण, जैसे प्रकाश संश्लेषण होता है, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह, अमीनो एसिड का फॉर्मेशन होता है जो शरीर के लिए इंपॉर्टेंट है, पौधे के शरीर के लिए, उन सब में प्रकाश फोटोसिंथेसिस, इन सब में पानी की महत्वपूर्ण भूमिका है। पौधे के विकास के लिए जो कार्बन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन की उपलब्धि है उसका स्रोत जल एवं वायु से ही है, तो यहाँ भी इम्पोर्टेंस है। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो पौधे जल ग्रहण करते हैं मिट्टी से, उनका निन्यानवे फीसदी जो है उसका टाइम, उसका वाष्पोत्सर्जन हो जाता है, ट्रांसपायरेशन हो जाता है पत्तियों के द्वारा, उसके स्टोमाटा के द्वारा, रंध्र के द्वारा, और वो वायुमंडल में चला जाता है। तो मात्र एक प्रतिशत जो पौधे के शरीर में पानी है उससे सारी प्रक्रिया पूरी हो जाती है और ये सब कुछ कंप्लीट होता है। तो इस प्रकार से कह सकते हैं कि अगर पानी नहीं होगा तो ये सारी क्रियाएँ नहीं होंगी, और ऐसी क्रिया नहीं होने पे पौधे खत्म हो जाएंगे, ना उनको ऑक्सीजन मिल पाएगा, ना उनको पोषक तत्व मिलेगा, और ना ही ट्रांसपायरेशन होगा, ना फोटोसिंथेसिस, माफ़ कीजिएगा, फोटोसिंथेसिस होगा, ना खाना बना पाएंगे, तो उनकी मृत्यु हो जाएगी, सूख जाएंगे पौधे। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि मिट्टी और पानी ये पौधे के लिए इम्पॉर्टेंट है। अब हमारे पास फसल उत्पादन के लिए कितनी जल की उपलब्धता है हमारे पास, तो जैसा कि हम जानते हैं कि पूरा पृथ्वी जो है चारों ओर से समुद्री, समुद्र से घिरा हुआ है, तो खारा पानी है, उसका इस्तेमाल हम इसमें नहीं कर सकते, यानी कि मिट्टी खराब हो जाएगा अगर वैसा पानी का इस्तेमाल होगा तो। हमारे पास पूरे पृथ्वी पर दो दशमलव छः प्रतिशत मीठा जल है, जिसमें से सतहत्तर प्रतिशत के करीब, साढ़े सतहत्तर प्रतिशत के करीब जो है बर्फ़ के रूप में, ग्लेशियर्स के रूप में, उसका भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो बचे हमारे पास जीरो दशमलव छः प्रतिशत। तो वो जो जीरो दशमलव छः प्रतिशत है ये इम्पोर्टेंट है, आप इसको ध्यान रखिएगा। वो नदी, तालाब, भूमि के, भूमि में नमी के रूप में उपस्थित है और भूगर्भीय जल, अंडरग्राउंड water के रूप में है, जो कि ट्यूबवेल वगैरह से हम जिसका इस्तेमाल करते हैं पीने का पानी। तो ये ध्यान रखिएगा कि दो दशमलव छः प्रतिशत भाग ही हमारे पास मीठा है, उसमें से सत्तर प्रतिशत, साढ़े सतहत्तर प्रतिशत बर्फ़ के रूप में जमा है और हम जीरो दशमलव छः प्रतिशत ही उपयोग कर सकते हैं। ये इम्पोर्टेंट है।
ये हम हाईलाइटर लगा दिए कि ये इम्पोर्टेंट है। इसके बाद हमारा क्या है कि मिट्टी में उपलब्ध नमी की गणना कैसे करना है। इसके लिए हमेशा ध्यान रखना है कि ये हमेशा प्रतिशत में ही निकलता है। तो जल एवं मिट्टी की मात्रा एवं आयतन के आधार पर अलग-अलग इनका उपलब्ध नमी को ज्ञात कर सकते हैं। तो इसको आपको ध्यान रखना है। ये मिट्टी में उपलब्ध जल की मात्रा के लिए उपलब्ध जल का वजन ग्राम में, सूखी मिट्टी का वजन और मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड इसको करेंगे। और मिट्टी में उपलब्ध जल का आयतन प्रतिशत में निकालना है तो उपलब्ध जल का वजन भागा सूखी मिट्टी का वजन इंटू हंड्रेड बाय प्रपुंज घनत्व बल्क डेंसिटी। इस प्रकार इसको हम व्यक्त कर सकते हैं। ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, इसको आपको ध्यान रखना है। बल्क डेंसिटी बीडी होता है। मिट्टी के गहराई के हिसाब से उपलब्ध मिट्टी जल की गणना करने के लिए जल की मात्रा गहराई में इसको हम डिनोट कर सकते हैं P D into B D by depth of the soil into divided by hundred. तो पी डी जहाँ पे जल की मात्रा वजन के आधार पे है, B D is equal to bulk density और जल की मात्रा is equal to P V into D depth of the soil और भागा 100। पी वी का मतलब होता है यहाँ पे जल की मात्रा आयतन के आधार पे। ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए। ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, ये कभी-कभी पूछ देता है, तो इसको भी आपको याद रखना है। अब है मिट्टी की जल धारण क्षमता, तो ये मुख्यतः दो चीज़ों पे डिपेंड करती है। दो चीज़ें जैसे कि मिट्टी में हमेशा दो प्रकार के रंध्र होते हैं, पोर्स होते हैं, एक छोटा पोर्स एक बड़ा पोर्स। इसको आप हाईलाइटर में लगा देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट है। मिट्टी में हमेशा दो प्रकार के रंध्र बनते हैं, दीर्घ रंध्र तथा सूक्ष्म रंध्र। वर्षा या सिंचाई के बाद दोनों प्रकार के रंध्र जल से पूरी तरह भर जाते हैं, ये हम सभी समझते हैं। अतिरिक्त जल या तो धरातल से बहकर नालों या अन्य खेतों में चला जाता है अथवा मिट्टी के रिसान के परिणाम स्वरूप गहराई में जाकर भूगर्भ जल अथवा मिट्टी में ही निचली परतों का हिस्सा बन जाता है, जो पौधे की जड़ों की पहुंच से दूर होता है। अब जब अधिक बारिश होती है तो या तो खेत में कुछ पानी कुछ हद तक लगा रहता है या दूसरे खेतों में जहाँ गहराई होती है उसमें चला जाता है, या कुछ दिनों के बाद, एक या दो दिनों के बाद मिट्टी के अंदर काफ़ी अंदर चला जाता है, तो जिसका उपयोग हम नहीं कर सकते क्योंकि एक सीमित दूरी तक ही मिट्टी से जल जो है पौधे अपने आप में ले पाते हैं। जब मिट्टी के सभी सूक्ष्म एवं दीर्घ रंध्र जल से भर जाते हैं तथा अतिरिक्त जल या तो बहकर अन्यत्र चला जाता है अथवा रिसकर पौधे की पहुंच से बाहर चला जाता है तो उसे संतृप्त मृदा या अधिकतम जल धारण क्षमता कहते हैं। ये डेफिनेशन है सैचुरेटेड Soil का, इसको आप याद रखिएगा। संतृप्त मृदा किसे कहते हैं? तो जब मिट्टी के दोनों पोर्स भर जाते हैं, पूरी तरह से भर जाते हैं, और पानी जो है अन्यत्र बहकर चला जाता है, अतिरिक्त जल जो है, जो एक्स्ट्रा water है वो बाहर चला जाता है, तो वैसी मृदा को संतृप्त मृदा या मैक्सिमम water होल्डिंग कैपेसिटी कहते हैं, अधिकतम जल धारण क्षमता मिट्टी की कहते हैं। जब ऊपरी अनावश्यक बह जाता है, जल बह जाता है और गुरुत्वाकर्षण बल के कारण अतिरिक्त स्राव के द्वारा भूगर्भीय जल मिट्टी की निचली तहों में उतर जाता है तो उसे मृदा की फील्ड कैपेसिटी कहते हैं। इसको भी ध्यान रखना है, ये भी डेफिनेशन है कि जब अनावश्यक जल जो है वो बह जाता है और गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो इनफिल्ट्रेशन है, अतिरिक्त स्राव है के द्वारा भूगर्भीय जल मिट्टी की निचली तहों में उतर जाता है, नीचे की ओर चला जाता है, तो उसको मृदा की फील्ड कैपेसिटी कहते हैं। जब गुरुत्वाकर्षण जल नीचे चला जाता है तो दीर्घ रंध्रों का जल उसी के साथ निकल जाता है और उनका स्थान वायु ग्रहण कर लेता है। और जैसे ही गुरुत्वाकर्षण जल नीचे जाता है तो जो माइक जो मैक्रो मैक्रोपोर्स है, बड़े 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 जो रंध्र हैं, छेद हैं मिट्टी में, उसमें फिर वायु भर जाता है। अर्थात फील्ड कैपेसिटी की अवस्था में सारे सूक्ष्म रंध्र से और दीर्घ रंध्र से हवा से भरे होते हैं। तो फील्ड कैपेसिटी के वक्त जो है सूक्ष्म और दीर्घ रंध्र जो है हवा से भरे होते हैं। संतृप्त भूमि के तुलना में फील्ड कैपेसिटी पर मिट्टी में जल की मात्रा लगभग आधी होती है, क्योंकि संतृप्त मृदा में दोनों माइक्रोपोर्स और मैक्रोपोर्स दोनों मिट्टी, दोनों जो मिट्टी है वो जल से भरे होते हैं और फील्ड कैपेसिटी में दोनों हवा से भरे होते हैं। तो दोनों में डिफरेंस क्या हो जाता है कि दोनों में पानी की मात्रा आधी हो जाती है। संतृप्त भूमि की तुलना में फील्ड कैपेसिटी पर मिट्टी में जल की मात्रा लगभग आधी हो जाती है। अतएव यह भी कहा जा सकता है कि गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध मिट्टी के कणों द्वारा धरित जल फील्ड कैपेसिटी कहलाता है। ये डेफिनेशन हो गया, इसको याद रखेंगे। अब है जल, फसलों की जल की आवश्यकता की गणना कैसे करेंगे। तो दो इसमें इंपॉर्टेंट है कि विभिन्न फसलों के लिए जल की आवश्यकता की गणना करने के पूर्व कुछ सिंचाई से जुड़ी शब्द है, टर्म है, उसको समझना अनिवार्य है। तो सबसे पहला है वाष्पोत्सर्जन, ट्रांसपेरेशन, और दूसरा है इवोपो ट्रांसपेरेशन। दो इंपॉर्टेंट है, तो दोनों को आप ध्यान रखिएगा कि सबसे पहला है ट्रांसपेरेशन। ट्रांसपेरेशन क्या होता है कि पहले ही हमने कहा कि जब पौधे हैं निन्यानवे फीसदी जल जो है पौधे वो पत्तों के द्वारा, स्टोमाटा के द्वारा, पत्तों के स्टोमाटा के द्वारा निन्यानवे फीसदी जल ट्रांसपेरेट कर जाते हैं, इवोपरेट कर जाते हैं, एक प्रतिशत ही बच जाता है। तो पौधे की वही चीज़ है, पौधे की पत्तियों में रंध्र होते हैं, स्टोमाटा होता है। पौधे मिट्टी से जितना जल ग्रहण करते हैं उसका लगभग निन्यानवे प्रतिशत पर्ण रंध्रों से बाहर निकाल देते हैं। तात्पर्य यह है कि यदि हम इसे इस बात की जानकारी हो कि इकाई क्षेत्र में लगी फसल के पौधे कितना वाष्पोत्सर्जन करेंगे तो जल की वही मात्रा पौधे की जल की आवश्यकता समझी जा सकती है।
मतलब अगर हमें पता हो कि किसी क्षेत्र में फसल के जो पौधे हैं वो कितना वाष्पोत्सर्जन करेंगे तो पता चल जाएगा जितना करेंगे जो शेष बच गया वो उसकी पौधे की आवश्यकता हो गई। तो ये हमारा हो गया। दूसरा है इवोपोट्रांसपायरेशन। किसी खेत में लगे पौधे जब अपने पूर्ण रंध्रों स्टोमाटा, पर्णरंध्रों स्टोमाटा से वाष्प उत्सर्जन कर रहे होते तभी मिट्टी एवं पौधे के विभिन्न अंगों की सतह से कुछ वाष्पीकरण भी होता है। अतएव यह वाष्पोत्सर्जन एवं पर्णरंध्रों से वाष्पोत्सर्जन का योग ही वस्तुतः पौधे की कुछ जल की आवश्यकता हुई। यह वाष्पोत्सर्जन ही वस्तुतः consumptive use of consumptive use of water के रूप में जाना जाता है। इस प्रकार हम consumptive use of water C U को कह सकते हैं कि evaporation plus transpiration plus water needed for metabolism. मतलब कंजम्पटिव यूज ऑफ water कितना है तो वाष्पोत्सर्जन जितना हुआ वो, वाष्पो उत्सर्जन जितना हुआ वो, और जो मेटाबॉलिज्म के लिए जल की इसी आधार पर फसलों की जल की आवश्यकता भी निर्धारित की गई है, तो वो पता कर सकते हैं। Water रिक्वायरमेंट कैसे, तो water रिक्वायरमेंट के लिए consumptive use of water plus application losses plus water needed for special purpose, तो ये आपको याद रखना है। Water requirement C U plus application loss plus water needed for special purposes. अब सिंचाई जल की आवश्यकता, ये हमारा है इरिगेशन रिक्वायरमेंट। तो सिंचाई जल सिंचाई जल के सिंचाई स्रोत से खेत तक पहुँचने में अनेक प्रकार की जल स्रोती जैसे नालियों की रुकावट, नालियों का टूटा होना, बहते पानी से वाष्पीकरण इत्यादि एप्लीकेशन लॉस हो सकते हैं। जैसा कि हमने water रिक्वायरमेंट या इरिगेशन रिक्वायरमेंट देखा, उसमें क्या होता है कि कंजप्टिव यूज़ ऑफ water, फिर एप्लीकेशन लॉस मतलब अन्य प्रकार की हानि जो भी हो सकती है, इसमें सभी प्रकार की आ सकते हैं, और water needed for special purpose, ये तीनों मिला के water रिक्वायरमेंट हो गया पौधे का। उसी प्रकार है सिंचाई जल की के लिए भी कि जो भी चीज़ें टूटी फूटी नालियाँ हों या उनमें वाष्पीकरण हो जाता हो तो वो एप्लीकेशन लॉस हो सकते हैं। कभी-कभी कदवा करने या बुआई के पूर्व सिंचाई इत्यादि की भी अतिरिक्त आवश्यकता भी होती है। उसी प्रकार इरिगेशन रिक्वायरमेंट, कितनी सिंचाई की आवश्यकता है, तो water रिक्वायरमेंट से हम माइनस करेंगे effective rainfall plus ground water contribution. इसको आप याद रखिएगा, रेनफॉल कितना है और ग्राउंड water रिक्वायरमेंट कितना है, उन दोनों को ऐड करेंगे और water रिक्वायरमेंट से माइनस कर देंगे तो वो हमारा इरिगेशन रिक्वायरमेंट निकल जाएगा। जितनी बारिश हुई और ग्राउंड water से जितना कंट्रीब्यूशन हुआ, जितना मदद मिला पानी का, दोनों को ऐड कर देंगे तो वो हमें उपलब्ध है। Water रिक्वायरमेंट जितना है उससे माइनस कर देंगे तो जितना बच गया वो हमारा इरिगेशन, उतना मुझे और चाहिए, सिंचाई उतनी चाहिए। मिट्टी की नमी का माप कैसे करें, इसको हम पहले ही देख चुके हैं।
प्रतिशत में निकालते हैं तो इसको हम पहले ही देख चुके हैं, आप इसको एक बार देख लीजिएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन होगा तो मुझे बताइएगा, इसमें जो इम्पोर्टेंट है उसको मैं एक बार देख सकता हूँ। यद्यपि यह कहा जा चुका है कि फील्ड कैपेसिटी या परमानेंट विल्टिंग पॉइंट अर्थात जीरो दशमलव तैंतीस बार से पंद्रह बार वायुमंडलीय दाब तक का मृदा जल उपलब्ध जल कहलाता है, अवेलेबल water कहलाता है, और यही अवेलेबल water जो है पौधे को मिलता है। परंतु यह सच है कि फील्ड कैपेसिटी से परमानेंट विल्टिंग पॉइंट तक नमी पौधे को एक समान नहीं उपलब्ध। फील्ड कैपेसिटी से नीचे तक जल पौधे का को एक समान रूप से उपलब्ध होता है, फिर धीरे धीरे घटते हुए परमानेंट विल्टिंग पॉइंट पर शून्य बिंदु पर पहुंच जाता है। जहां तक परमानेंट विल्टिंग पॉइंट है उसके बाद अवेलेबल नहीं होता। यहाँ यह भी मान लेना आवश्यक होगा कि सिंचाई की आवश्यकता तभी पड़ती है पड़ जाती है जब तक 50% उपलब्ध जल ही खर्च हुआ, यानी कि जितना उपलब्ध जल है हमारे पास अवेलेबल water, उसका 50% अगर खत्म हो गया तो सिंचाई की आवश्यकता है। विभिन्न फसलों के लिए इस सीमा के परिवर्तन अपेक्षित हैं, अलग-अलग के लिए अलग-अलग हो सकते हैं, किसी में थोड़ा कम किसी में ज़्यादा, जिसको हम क्रांतिक अवस्थाएं में बांटेंगे और उपलब्ध जो उनके आ, कितने पानी की आवश्यकता है इसके बारे में आगे देखेंगे। फसलों में सिंचाई कब और कितनी दी जानी चाहिए इसके बारे में देखेंगे। फसलों में सिंचाई कब दी जाए इसका निर्धारण मिट्टी में नमी, पौधे की आवश्यकता एवं पौधे की अवस्था पर भी निर्भर करता है। तो पौधे की अवस्था देखेंगे। पौधे की अवस्था अपने जीवन काल में कुछ क्रांतिक अवस्थाओं से गुजरते हुए जब इन्हें अतिरिक्त नमी एवं पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है तो इन क्रांतिक अवस्थाओं में नमी की कमी हुई तो उपज पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, जिसके, जिसकी पूर्ति बाद में नहीं हो सकती, इसलिए उसी समय में उसको पानी होना चाहिए, वरना दानों में भराव कम होगा, परागण कम हो सकता है या अन्य तरह की बीमारियों का उस पर प्रभाव पड़ सकता है। तो इसको हम याद रखेंगे। ये सवाल भी पूछा जाता है कि किस फसल की मुख्य, किसी फसल की जो है मुख्य क्रांतिक अवस्थाएं क्या है। तो आप याद रखिए इसमें जो इम्पोर्टेंट है धान का, गेहूं का और मक्का का, ये तीन काफ़ी इम्पोर्टेंट है। धान का है बालियों के निर्माण का प्रारंभ और पुष्पन दो, गेहूं के लिए तीन है, शीर्ष जड़ निकलने की अवस्था में, तने में जुड़ाव की अवस्था में एवं दूध में, दानों में दूध की अवस्था, ये तीन है। मक्का में तीव्रतम वनस्पति वृद्धि की अवस्था में यानी कि घुटने की ऊंचाई की अवस्था में एवं धनबाल निकलने के यानी कि शीश निकलने के समय। उसी प्रकार से अरहर, चना, मूंग सब में है, मूंगफली में है, आलू में है, प्याज में है। इसको आप देख लेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। सामान्यतया अन्य सभी फसलों में उनका पुष्पन एवं दानों के भराव का समय क्रांतिक होता है, अतः इन अवस्थाओं में मृदा में नमी की कमी नहीं होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखेंगे।
अब सिंचाई की आवश्यकता के अनुमान की विधियाँ, तो इसको हम एक बार देख लेते हैं। तीव्र जल स्राव का तरीका, यदि किसी खेत के अंदर एक वर्ग मीटर की भूमि की मिट्टी खोदकर निकाल ली जाए और पुनः उस स्थान को बालू मिली मिट्टी से भर दिया जाए, फसल लगने के बाद जब भी नमी की कमी होने लगेगी तो जो बलुआही ज़मीन है वहाँ पे पौधे सूखने लगेंगे और इससे हम समझ सकते हैं कि अभी सिंचाई की आवश्यकता है। उसी तरह से कुछ इंपॉर्टेंट है कि पूर्व की तरह खेत में एक वर्ग मीटर का स्थान चुने, वहाँ खूब घनी बुआई की जाए। सबसे पहले उसी स्थान पर नमी की कमी होगी जो सिंचाई की आवश्यकता का पूर्व संकेत करेगा। ये भी एक है इंपॉर्टेंट। इसी प्रकार से हम पता कर सकते हैं कि मिट्टी में आवश्यकता है सिंचाई की। अब सिंचाई की अवस्था, सिंचाई के बाद सामान्यतः मिट्टी अपनी फील्ड कैपेसिटी की अवस्था में आ जाता है। फील्ड कैपेसिटी से परमानेंट विल्टिंग के बीच में जो जल है वही मात्रा उपलब्ध जल है, यानी कि फील्ड कैपेसिटी वो हुआ जब पोर्स में सिर्फ एयर होता है और सैचुरेटेड जो soil होता है यानी कि संतृप्त मृदा की आधी जो होती है पानी, तो वो फील्ड कैपेसिटी है। और फील्ड कैपेसिटी से permanent wilting point, permanent wilting point का मतलब होता है कि उसके, उससे, उस स्थिति से कम अगर पानी होगा तो पौधे सूखने लगेंगे। यानी कि फील्ड कैपेसिटी और परमानेंट विल्टिंग पॉइंट के बीच में जो जल है वो पौधे को उपलब्ध होगा। तो कुछ फसलें जिनकी जल की आवश्यकता अपेक्षाकृत अधिक है, जैसे मक्का, गेहूं, गन्ना, आलू इत्यादि, उनमें उपलब्ध जल में से केवल 25% जल कम होते ही सिंचाई की आवश्यकता पड़ जाती है। कुछ फसलें जिनमें सूखा सहन करने की क्षमता होती है उसमें 50% खत्म होने के बाद आवश्यकता होती है। इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। भूमि में उपलब्ध नमी की गणना एक यंत्र के द्वारा भी किया जाता है, जिसको टेंसियोमीटर या ईरोमीटर कहा जाता है। इसको आप याद रखिएगा, इसको मैं हाइलाइटर भी लगा दे रहा हूँ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद I W या सी पी आई, सिंचाई निर्धारण की अद्यतन विधि, सी पी आई यानी कि कम्युलेटिव पेन इवोपरेशन, और I W means irrigation water, इसको ध्यान रखिएगा। सिंचाई निर्धारण की अद्यतन विधि वर्तमान समय में सिंचाई करने के सही मात्रा निर्धारण करने की एक विकसित, एक विधि विकसित की गई। इसके अंतर्गत पहली सिंचाई देते समय उसकी कुल मात्रा गहराई में माप ली जाती है, जैसे कि 8 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर। ये इससे भी हम पता कर सकते हैं कि हाँ कितनी सिंचाई कब दी जानी चाहिए और उचित क्या है। सामान्यतः इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि सामान्यतः जीरो दशमलव सात पाँच से जीरो दशमलव आठ I W C P I मान पर गेहूं, मक्का जैसी फसलों में सिंचाई दी जाती है। इरिगेशन water जब जीरो दशमलव पचहत्तर से जीरो दशमलव अस्सी के बीच हो या कम्युलेटिव पेन इवोपरेशन इतना के बीच हो तो हमें मक्का और गेहूं जैसी फसल में सिंचाई दे देनी चाहिए। धान में यह मानक 10 या 10 से ऊपर पर, ज्वार, बाजरा, मड़ुआ, तिलहन, दलहन जैसी फसलों में यह मानक जीरो दशमलव छः पाँच तक नीचे जा सकता है। सामान्यतः विभिन्न फसलों में एक बार में चार से छः सेंटीमीटर की सिंचाई दी जाती है, जो मिट्टी की बनावट पर निर्भर करता है। अब हमारा भारत में सिंचाई जल की उपलब्धता। सिंचाई जल की एक मात्रा मूल स्रोत वर्षा है और हम पूरी तरह से वर्षा पर ही आधारित हैं। भारत भूमि का लगभग 40 करोड़ हेक्टेयर मिली वर्षा होती है। इसमें 7 करोड़ हेक्टेयर मिली वाष्पीकृत होकर वायुमंडल का हिस्सा बन जाता है। 5 करोड़ हेक्टेयर मिलीमीटर भूगर्भीय जल के रूप में संग्रहित हो जाता है तथा 16.5 करोड़ हेक्टेयर मिली मिट्टी में नमी के रूप में उपस्थित है। कुल वर्षा का लगभग ग्यारह दशमलव पाँच करोड़ हेक्टेयर मिलीमीटर भूमि की सतह से बहता हुआ नदी नालों में होकर समुद्र में मिल जाता है। इनमें से कुछ हिस्सा तालाब और कुओं में संग्रहित होता है। इससे दो बातें बहुत स्पष्ट रूप से सामने आती हैं। पहली बात यह कि सिंचाई के लिए उपलब्ध जल आवश्यकता से काफ़ी कम है और वर्षा का एक बहुत बड़ा भाग जो है वो नदी नालों में, समुद्र में बह जाता है। इसको अगर हम संग्रहित करें तो कुछ हद तक मदद मिल सकता है। अब जो ये इम्पोर्टेंट, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ट्वेल्थ के एग्ज़ाम में आपको इससे सवाल रहते हैं एमसीक्यू में, तो विभिन्न फसलों की सिंचाई जल की आवश्यकता, इसको याद रखिएगा। सेंटीमीटर में धान में 200 से 300 सेंटीमीटर, ज्वार में 50 सेंटीमीटर, बाजरा में 50, मक्का में बासठ दशमलव पाँच या इसके आसपास हो, पैंसठ के आसपास हो तो वो जो ऑप्शन आपको रहे। मूंगफली में पचास दशमलव छः, गेहूँ में अट्ठाईस, मरुआ में इकतीस सेंटीमीटर जल की आवश्यकता, कुल जल की आवश्यकता है। इसके बाद नेक्स्ट जो हम वीडियो लाएंगे उसमें हम प्रक्षेत्र क्षमता, फील्ड कैपेसिटी, जिसके बारे में पहले ही हमने देखा है, स्थायी म्लान बिंदु, परमानेंट विल्टिंग पॉइंट, पौधे के लिए उपलब्ध जल, प्लांट अवेलेबल water और irrigation water, types of irrigation, इसको देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कोई सवाल हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में पूछिए। बहुत बहुत धन्यवाद।